हेलो दोस्तों कैसे हैं आप साब स्टार इलक्टोनिक्स की और से आज आपके लिए मैं पेश करता हूँ संसुई ग्राफिक एक्विलाइजर जो के कॉंसुलेट में आता है यह इसका मोडल नमबर है और जी सेवन और जी सेवन मैं आपको चला कर दिखाता हूँ उसकी पहले मैं आपको जान कर देता हूँ यहां से करेंगे पावर अनॉफ बाकि यह इसका देख सकते हैं यह एक्विलाइजर है इसमें यह 8KHS 4KHS 16KHS वगर है सब एक्विलाइजर आप यूज़ कर सकते हैं इस तरीके से और इसका डायोग कर सकते हैं एको के लिए लाइन को आप ओन करेंगे ही Jugend को जाएगी और ये एको और डुट के लिए आप यहां से इसको सिलेट कर सकतें और एको का यह वोल्यं में कंट्रोल दे रखा है कंपनी ने जितनी भी आप eco sound चाहते हैं गाने की effecting eco की आप यहां से चला सकते हैं reverb की बाकि यह electric guitar के लिए होता है यह equalizer on off के लिए है यह equalizer की effecting चाहते हैं on off के लिए तो यहां से इसको use कर सकते हैं line input के लिए तो यह दिखाएता हूँ channel 2 channel 1 के यह mic है कि मैं पिलेखर के कुछ दिखाता हूँ देख सकते हैं दोस्तों यह equalizer equalizer off पहले मैं equalizer की effecting दिखाऊंगा उसके बाद eco की एक्युलाइजर इसकी effecting दिखा देता हूँ वो श्रांदार effecting है देख सकते हैं अब यहां से इस तरी कैसे जाओ मेरी जाओ इस तो हर पर दम यह equalizer रोग एक्युलाइजर रोग से नम मिलगा सक्या लाइन के लिए line input यह take or source के लिए और अब मैं आपको eco effecting इसमें चला कर दिखाता हूँ तो eco के लिए आपको यह control इसको और जेस्ट करना पड़ेगा दिखा देता हूँ इस दिल है मिलता याद मुश्के से यह equal हो चुका यह normal देख सकते हैं यह normal sound इस दिल हो तुम क्यांड से है तो चांड नहीं दहां लाट के आना शुना दोस्तों आपने इको देखे मैं काने को पिले करता हूँ तो इको की एफेक्टिंग आपको खुद नजर आएगी देख सकते हैं यह देखिए इको की एफेक्टिंग पूरी है इक्यूलाइजर में बहुत शांदार यह प्रोडेक्ट मेरे पास आया है आप इको sound पुराने गान में सुनेंगे तो काफी मज़ेदार यह एक्यूलाइजर और बाकी एको आप ना चलाना चाहें तो इसको volume को off कर सकते हैं इसको बंद कर सकते हैं बाकी इसका do it और एको के लिए switches भी है यहां से एक क्यूलाजर आप on off कर सकते हैं line के लिए यानि इस तरीके साब को यह चलाना है जो मैंने आपको बताया है बाकी यह इसके effecting के लिए यह देख सकते हैं बहुत अच्छी सेटिंग से यह एफेक्टिंग के लिए आपको यहीं पर इसको रखना है ताकि अच्छी इसमें क्वालिटी की आवाज आए जो मैंने इस तरीके से इसका डाइगोराम मना आए इस तरीके से देख सकते हैं पुर्ष अंदार में निव पीस आज आपके लिए लेकर आया हूं और इसकी मैंने जानकरी आपको जितनी मुझे आती थी इतनी दी बाकि तो जो मेरे भाई जो मेरे दोस्त इनको चलाने वाले हैं इनकी इफेक्टिंग के बारे में काफी कुछ जानते ही है वो तो चलिए मैं इसकी back side connection दिखाता हूँ देख सकते हैं दोस्तों इसकी back side पहले मैं आपको connection समझा देता हूँ यहां भी लगा सकते हैं कोई और दूसरा product 220V से यह operate है यह इसकी detail देख लेते हैं RG7, Medin Japan, Tokyo Japan Medin Japan का यह product है यहां आपने tape monitor में recording output आप tape monitor यहां से use कर सकते हैं एक पीस और इसमें लगा कर चला सकते हैं और input आप यहां से ले सकते हैं अप्लिफार के लिए output आप यहां लगाएंगे यह इसके serial number तो चलिए मैं इसका inside भी आपको दिखाता हूँ मैंने page loose किये हैं यह देख सकते हैं बिल्कुन new piece आज मेरे पास ही आया है और equalizerों में इतनी अच्छी condition बहुत बाई chance ही मिलती है एकदम आती नहीं एकदम यह equalizer river मेरे पास ही है संसुई का बहुत शांदार product आया है तो चलिए इसका मैं आपको price बता देता हूँ तो देखा दोस्तों आज का मैं बहुत शांदार आपको product लेकर मैं आपके लिए लेकर आया हूँ यह संसुई का RG7 जिसमें आप equalizer का मज़ा भी ले सकते हैं और eco effecting का भी कोई भी आप old गाने सुनेंगे इको करने के बाद काफी शांदार अबाज हो जाएगे और मैंने इंसाइड भी दिखा दी बिल्कुल मिंड कंडिशन में नया piece मेरे पास ही आया है चलिए हम मैं इसका price बताता हूँ यह जिस बाहिए ने लेना हो पर्चेस करना हो तो मैं इसको देता हूँ केवल 12,500 ओली यह 12,500 रुपे का प्रोडेक्ट मिलता है आपको क्योंकि यह मुझे भी थोड़ा सा कोश्टिली इसके कंडिशन के एकोडिंग और इसकी वर्किंग के एकोडिंग मुझे भी यह कोश्टिली मिला है इस टाइब के एकोडिंग थोड़े कोश्टिली आते हैं फिर भी मैं बहुत कम मार्जन रखके आप तक पहुचाने के कोशिश करता हूँ तो यह आपको मिलता है 12,500 पेगा इसको लेने के लिए आप मुझे संपर कर सकते हैं धन्यवाद